हेलो दोस्तो मैं ओदेडागर आप सभी का फर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल एक जम नूच भाई ओदेशर में दोस्तो इस सेशन की शुरुबात हम जल्दी करेंगे और इस वीडियो में आप सभी के लिए हम करीब करीब पचास के करीब मैं परसन लेकराया हूँ वैसे 45 पलस है और आप सभी को पता है कि हमारी जो आदत है लगवग हम आपके लिए इसमें कम से कम 70 पलस परसन कवर कराएं खालेंगे और मेरी आपसे एक रिक्वष्ट है आप इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर कर दें और दोस्तों एक और मैं आप से मिंते करता हूँ अगर जो भाई इस वीडियो को काट-काट कर देखेगा जल्د जल्द देखेगा कि जो से क्रीन पर पर से केवले वही प होने वाला है क्योंकि हम इसमें बहुत कुछ अलग्शे बताते हैं और हो सकता कुछ پिरसन आपके निकल जाएं और मैंसे कुछ पिरसन अग्जाम में आ जाएं तो भाई आपको लॉस हो सकता है तो बस अतना ही बोलूँ गा olmaz और और बैंक की प्ले लिस्ट वनाने वाले वहां से आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी तो मेरा पहला प्रसन आप सभी के लिए तो हरिया नमें प्राकृतिक चिकत्षा केंदर कहां पर है तो प्रसन आजाए हरिया नमें प्राकृतिक जो चिकत्षा केंदर है वो कहां पर है तो इसका जो अगला प्रशन देखते हैं गिर देखो गिद्ड और गिर इन्दोनों में अंतर है डिफ्रेंस हैं दोनों अलग अलग प्रसन है मैं फिरके कह रहा हूं और भही मैंने लास्ट वीडियो में एक प्रिसन कराया था गूजरी महल से संबंदे तो वो प्रिसन मेरे से गलत हो गया था उसका जो राइट अंसर है 1354 है तो एक बार जरूर चेक आउट कर लेना तो उसके बारे मैंने जान कर दी थी और जो गलती हमसे होती हम उसे और दोस्तो अगला प्रिसन देखते हैं गिर परिजन केंद्र कहां पर है तो गिर परिजन केंद्र आपका कहां पर है तो ये भी आपका पंचकुला में है और गिर परिजन केंद्र की सतापना कब की गई तो 1992-1993 में अब मुझे यहां से एक प्रिसन दिहान आ रहा आप सभ मैं आपको करा रहा हूँ तो यह 91-92 में स्टार्ट हुआ था तो ध्यान देना है अगला प्रसंद देखते हैं पंचकुला सब्द किस भासा का प्रार्तिक जो प्राकर्तिक सब्द है तो यहां से प्रसंद बन सकता है पंचकुला सब्द किस भासा का प्राकर्तिक सब्द है तो 40% 50% 20% 30% ऐसे प्रसन लेकर आते हैं लेकिन जो भाई अच्छे से हरियन जीके की तैयारी करना चाहता है तो भाई वो मौके को ना निकाले हो सकता है कि ये भरती आ रहे हैं इसके बाद फिर भरती ना निकले आपकी भी उमर निकल सकती है आपको भी मौके नहीं मिलेंगे बार जिरूर जोइन कर लें जिस भाई को लगता है कि मैं 1909 रुपे खर्च कर सकता हूँ ये ज्यादा नहीं है 1909 रुपे आप कहीं भी खर्च कर सकते हैं खाने पीने में खर्च हो जाते हैं कहीं आने जाने में खर्च हो जाते हैं और भाई यहां तो आपको नौकरी मिल रही है 190 रुपेश हैं तो भाई ये मौका हाथ से ना निकाले अच्छे से एक बार जरूर जोइन कर लें और वो ही लेवल है जहां से HSC पूछता है बिल्कुल अलग लेवल है मैं इतना भी दावे के साथ और विश्वास के साथ गारंटी के साथ कह सकता हूं कि ऐसे प्रसन आपको किसी चैनल या बुक पर नहीं मेलेंगे जो हमने अपने पेड वैच में कवर कराए हैं वो ही प्रसन है जो HSC बार बार पूछता है और अच्छे लेवल के जो प्रसन आते हैं आप दूसे कंडिजेट से पलस हो सकते हैं अगला प्रसन पूछाता है HSC ने कि हरियाना का हरियाना का एक केंदर सासित प्रदेश है चंदीगर बिलकुल और उसका एक उपग्रह है हरियाना का कौन सा जला तो इसका जो राइट ता आंसर पंचकुला को उपग्रह माना गया था तो भाई एक लुप्त जवाला मुखी भी पूछा था जो प्राचीन समय का जो विलुप्त जवाला मुखी के इंदर कौन सी पहड़ी थी अरावली पहड़ी या नहीं अरावली पहड़ी में एक धोसी की पहड़ी है उसे माना गया विलुप्त जवाला मुखी तो ये प्रसन भी साथ मिलेगी अगला प्रसंद देखते हैं पिंजोर का वर्नन किस अविलेक में किया गया तो इसका जो राइट आंसर है बावली अविलेक में किया गया किसमें बावली अविलेक में किया गया अगला प्रसंद देखते हैं मजूमदार का नुसर पिंजोर किसका हिस्सा था तलब 1140 issue में इसका वर्नन है, मिलता है किसका दीनी मस्जिद के निर्मान का, अगला परसन देखते हैं, नारद पुरान और वामन पुरान है, ये बात मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं, और वामन पुरान में किस जिले का वर्नन मिलता है, तो इसका जो रही टांसर है, जीन्द बिल्कुल अच्छा पर सन है, माभार्थकाल का परविग गोविंद कुंड हरियान के किस जिले में है, तो ये भी आपका जीन्द जिले में, कहां पर मिलेगा आपको, जीन्द जिले में मिलेगा, तो अच्छे लेवल की तैयारी करें, घिसा पिटा पढ़ने से कोई अगला परसन देखते हैं हरियाना के किस किले में साथ तालाव और आठ दरवाजे हैं तो कैथल का किला है कौन सा कैथल का किला इसमें साथ तालाव हैं और आठ दरवाजे हैं अगला परसन देखते हैं कैथल जले का प्रिसिद इटो से बना मंदिर पर साथमीं सतावदी में कि राज करता था उस जमें तो इसका जो राई टांसर है साली बाहन राजा कौए तो उनका राज़ था कैथल में साथ मिस्तावदी महर और ईटो से बना हुआ प्राची ने एक मात्रमंद्र हरियाना का पर है वो कैथल में है सीस महल के बारे में भी मैंने जानकारी दी थी जो लाकोरी इटो से बना हुआ है ठीक है भई ये परसन भी मैंने आपका कवर कराया था अगला परसन देखते हैं सिटी गुरुद्वारा हरियना में किस जिले में है सिटी गुरुद्वारा हरियना में किस जिले में है तो एक गुरुदौाराराट सिटी की नाम से तो इसका जो राइट अंसर है कैतल में एक परसन और बताये था मैंने सीस गंज गुरुदौारा तो ये आपका कहाँ पर था अंबाला में तो भई ध्यान देना है अच्छे से तैारी करनी है मौके बार बार नहीं मिलते हैं मैं फिर से यही बोल रहा हूँ एक बार अच्छे से पढ़ ले तो अच्छा है नौकरी लग जाएगी और आप जिंदगी भर कमा सकते हैं अगला पिरसन देखते हैं हरियना का पिरसित बाबा नारेंदास मंदिर कहां पर है हरियना का पिरसित बाबा नारेंदास मंदिर कहां पर है तो ये भी आपका कहां पर है कैथल में कहां पर है कैथल में देखो एक रावन नगरी के नाम से जानते थे प्राचिन समय में किसको कैथल को क्यों कि रावन का बच्छवन यहीं पर बीता था तो यह person भी आ सकता है और मैं आपको बताना चाहता हूं तो बहुत ही person ऐसे हैं जो कैथल से लेटिड पूछे जाते हैं तो आपको एक बार धंग से पढ़े कर जाना है अगला person देखते हैं पढ़े कर जाना धंग से अकर by chance मेरे से कोई बोलने में गलती हुए तो फिर से मैं मापी चाता हूँ अगला प्रसन देखती है पश्चिम भारत का कौन सा दैनिक समाचार पत्र अंबाला से प्रकासित होता है तो इसका जो राइ टांस्वर है पंजाब केश्री हरियना का प्रिसिदिक पटेल पार्क किस जिले में है तो इसका भी आंस्वर क्या होगा अंबाला और आप बार बार डेमांड करते हैं कि सर इसकी पीडियाप हमें दे दें तो भाई पीडियाप आपको पीडियाप में मिल जाएगी क्योंकि आप बार बार वीडियो नहीं देख सकते हैं तो भाई या तो आप सिक्रीन सॉट लेंगे फिर प्रिसंद देखेंगे तो भाई कब तक सिक्रीन सॉट अपने पास रखेंगे इससे अच्छा है कि एक बार पेड़ वैज जोइन करने लिखने की जो जंजट है उससे सॉरी थोड़ा सा धहरे बनाए रखें नौ रंगय तालाव के इस जले का प्रिसिद है तो भाई ये आपका प्रिसिद है अंबाला का कहा का प्रिसिद है ये अंबाला का अगला प्रसंद देखते हैं हरियन राज्य में सैनिक अड़्डा कब बना तो ये ठार सो तेतालिश म फासी दे दी गई तो ये प्रसन भी एकजाम में पूछा जा सकता है अगला प्रसन देखते हैं हरेयना के प्रसित शेतंत्ता सैनानी लाला दुनी चंद का संबंद के जिले से हैं तो इसका भी जो राइट आंसर क्या होगा अंबाला तो कुछ प्रसन हमने अंबाला से कवर किय कुछ हमने जीन से कुछ कैथल से तो भाई पिरसन कहीं से भी आए लेकिन अच्छे पिरसन आपके लिए हम लेकरा रहे हैं अगला पिरसन देखते हैं सुसमा स्वیراج को देविलाल सरकार में कौन सा पद दिया गया तो सुसमा स्वیराज ये विदेश्य मंतरी थी पहली और इसका सम्बंध हरيयाना से अंभाला से बलांग करती है कयी बार पलवल भी होता है उपसन में वो बात अलग है तो ये दिल्ली की पहली महिला मुख्या मंत्री भी बनी थी, ये बात भी हम आपको बता रहे हैं तो इसका जो राई टांस्वर है सिक्षा मंत्री तो सवसमा स checking को देविला सरकार में कौन सा पद दिया गया शिक्षा मंत्री का पद दिया गया अगला परसन देखते हैं खर्गा गोल कोर्ष कहां पर है तो इसका जो राइट आंसवर है अंबाला तो ये भी आपका कहां पर है अंबाला में कौन सा खर्गा गोल कोर्ष कहां पर है अंबाला में हरियना का सिर्मोर जिला किशे कहते हैं Important person है वाई घरियान में का सिर्मोर जिला केशे कहते हैं तो इसका जो right answer है अम्बाला को सिर्मोर जिला कहते हैं अगला person देखते हैं घरियान में सबसे कम गहुन का उत्वादन किस जिले में होता है पंचकुला में होता है क्योंकि छोटा जिला भी है अगला प्रसन देखते है अब बहुत से स्टुटों सोच रहा हुए कि ऐसे प्रसन कहां से आते हैं भई मेहनत से आते हैं आप भी मेहनत कर सकते हैं आप भी पढ़ सकते हैं लेकिन पढ़ने का आपका जो नजरिया वो अलग है हमारी मेहनत अलग है किसी और की मेहनत अलग है लेकिन हमारी मेहनत वही मेहनत है जहां से आपका सेलेक्शन हो जाए अगला परसंद देखते हैं कैक् मनि माज़रा साथक गोपाल सिंग ने करवाया तो मनी माज़रा सासक, गोपाल सिंग ने करवाया तो इसका जो राइट आनसवर है अठार सो पंद्र में किसने की आता मनी माजर सासा गोपाल सिंह ने तो भाई यहां से प्रसुन आते है अच्छा मंदर है मंसदे मंदर बहुत ही अच्छा तीर सथल एक प्रकार से अगला प्रसुन देखते है हरीया नंदर पटियाला मंदर कहां पर है तो भाई बिल्कुल अच्छा वह इमौनी पहाडियों के बीच इस्तित एक प्रकार से हैं तो ये भी आपका कहापर हैं पंच कुला में हैं जिने सिवालिक पहाडियों के नाम से भी जाना जाता है अगला प्रसंद देखते हैं तो इसका जो राइट आंसवर है पंच कुला में की गई है पंच कुला से रिलेटेड मैंने बहुत सारे प्रसंद कवर कराई है अगला प्रसंद देखते हैं हरियाना राज्य सत्य बाली का दिवसकायोजन कब किया गया तो राज्य सतर का बाली का दिवस कायोजन किया गया था तो ये है 2018 में पंचकुला में किया गया लेकिन पूछ ले आगी 19 के अनुसार पूछे जो बाल मौतसब कायोजन है राज्य सरकार दोवार जो बाल मौतसब कायोजन है वह कहाँ पर किया गया था गुरूग राम में किया गया था 2000 निश्क की बात कर रहा है कहाँ पर किया गया गुरूग राम में किया गया तो यह person भी आ सकता औरे person मैंनि current of air इम आपका cover कराया है अगला person देखते हैं पसुपती संपरदाय नेपाल से संबंद अभी लेक किस जिले में मिला है तो इसका जो राई टांसर है सिर्सा में मिला है कहाँ पर मिला है सिर्सा में और मैं आपसे एक बात बोलना चाहता हूँ गलती हमारे होती नहीं है कई बार बाई चांस भी गलती हो जाती है मिस्प्रेंट भी हो जाता है उसके लिए हम आपसे फिर से मापी चाहते हैं अगला प्रसन देखते हैं कला उतकरस्ता केंदर हरियाना में कहाँ पर है तो राइट आंसर इसका होगा सिर्सा कहाँ पर है वही सिर्सा में है और आजये सांस्कृत जो मौच स बल्लम गड़ में किया जाता है तो कई परसन अलग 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 आते हैं उन परसनों पर आपको डिफ्रेंस देखना है एक जिससे लगते हैं कही वार अगला प्रसंद देखते हैं 8884 में सिर्सा किस जिले का प्रमुख भागता बटियाना का एक प्रमुख भागता कब की बात हो रही है 8884 की बात हो रही है कब की 8884 का नुसार अगला परसुन देखते हैँ चोर मौर का यूद किस जिले में हुआ तो भई, important person है चोर मौर का यूद किस जिले में हुआ तो इसका जो right answer होगा सिरसा में है तो ये भी कहां पर हुआ सिरसा में हुआ अगला परसुन देखते हैं आपसे request करता हूँ जिस भाई को नौकरी चाहिए देखो हमें लालच नहीं आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगए वहाँ जा सकते हैं लेकिन अगर आपके एक कुछ पैसे खर्च हो जाते हैं और आपके दो तीन चैनल नंबर पलस हो जाते हैं और आप एक वार में लाको या हजारों की संक्या में सुटुडेंट को क्रोस कर सकते हैं तो भाई इससे बड़ी बात क्या हो सकती है एक नंबर आधा नंबर उससे भी आधा नंबर से नौकरी मिलती है मेहनत करने से नौकरी मिलती है नौकरी अपने आप हाथ में नहीं आएगी अपने आप तो खाना भी मुह में नहीं जाता है उसके लिए भी मेहनत करनी पड़ती है तो भाई बस इतना ही बोलूँगा और उमीद करता हूँ फिर से विंती करता हूँ इस वीडियो को सेयर कर दे जिस भाई ने चैनल सब्सक्राइब ने किया तो वो चैनल जरू सब्सक्राइब कर ले और हो सके तो इस वीडियो को जाद़ से जाद़ सेयर जरूर कर देना क्योंकि हमारी मेहनत आपकी लगन से ही सब कुछ कामयावी हो सकती है तो बस इतनी ही जान करें दूँगा और आप सभी ने इस वीडियो को इहां तक देखा और आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ ठीक भाई फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ